इस चैनल पर हम आपके लिए मिस्टेरियस इंटरेस्टिंग फैक्ट और जानकरे सबरपूर वीडियोज लेकर आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाए और आने वाले वीडियोज की नोटिफिकिशन जल्च से जल्च पाए स्कॉटलेंड युनाइटेट किंग्डम के एक खुबसरत पाड़ी जगह है इसकी खुबसूरती दुनिया भर के परे टक को अपने और आकरशित करते है स्कॉटलेंड युनाइटेट किंग्डम का एक हिस्सा है या बहत शांदर देश पुरानी विरासत और अदुनिक्ता का एक भैतरिन संगम है तो आज हम आपको स्कॉटलेंड के बारे में कुछ आच्चेर जनक तक्त्य बताने जा रहे है जो शायद आप नहीं जानते होंगे स्कॉटलेंड एक बहुती छोटा सा देश है यह इतना छोटा है कि हमारे दिल्ली के आबादी भी इससे लगबक चार गुना ज्यादा है मगर इस छोटे से देश ने इंसानेत के काम आनिवाली बहुत सी चीज़े दी है इसलिए इस देश को जिनियस का देश भी कहा जाता है पाड़ों पर बसे स्कॉटलेंड के आबादी मातर 54 लाके करीब है आपको जानकर आच्चेर होगा कि इस देश में लगबक 54 प्रतिशत लोग इसाई धर्म का पालन करते वही 36 प्रतिशत जैंसंके ऐसे लोगों के हैं जो किसी भी धर्म को नहीं मानते यहां के खुबसूरत नदिया नए पूराने के लिए और गोल्फ कोर्स दुनिया भर में प्रसिद्ध है स्कॉटलेंड की राजदानी एडिनबर्ग को सबसे दिल्चस परेटन स्थलों में से एक माना जाता है यहां हर साल कला का सबसे बड़ा मेला लगता है और यहां 25 दिनों तक चलता है राजदानी में इसके लिए हर साल सबसे ज़्यादा परेटक पोचते हैं स्कॉटलेंड की खुबसूरती को नहारने के लिए दूर दूर से सैलानी आते हैं यही वज़ है कि परेटे निहा के अर्थववस्ता का सबसे बड़ा हिस्सा है स्कॉटलेंड की महिलाओ को पूरी दुनिया में सबसे खुबसूरत मारा जाता है और यहां की महिलाओ की आखों का रंग अधिक्तम निला होता है तुन्हें में सबसे दादा लाल बालो वाली लोग स्कॉटलेंड में ही रहते हैं स्कॉटलेंड के लोगों ने हरक शेत्र में अपने काबिलेत का लोहाब मनुआया है साइथ कारों से लेकर बड़े-बड़े वैगनिक, इंजिनियर, डॉक्टर और एक्ट्रेस ने इस देश का नाम खुब रोशन किया है आज आप अपने जीवन में टेलिविजन, फोन इत्ते दे बहुत उपयोग में लाते होंगे पर आपको शायद यह नहीं पता होगा कि टेलिविजन और फोन जैसे चीजों का आविश्कार स्कॉटलेंड में हुआ था